अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहरुख और यह है Xiaomi Redmi Note 4 और आज हम लोग इसका full review करेंगे। दोस्तों वक्त हो रहा है अभी ग्यारह बजकर उनचालीस मिनट, इसे नोट कर लें। और यहाँ पे Battery परसेंटेज है दोस्तों 41%, इकतालीस परसेंट। तो चलिए इसे रीबूट करके देखते हैं कि यह कितने देर में रीबूट होती है। दोस्तों जब तक यह रीबूट हो रही है हम लोग इसके बारे में कुछ और बातें कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसके ऊपर मैं और भी वीडियोस बना चुका हूं कि इसके ऊपर स्क्रीन गार्ड कैसे लगाना है, इसका अनबॉक्सिंग भी बना चुका हूं, इसमें फोर के रिकॉर्डिंग कैसे करना है उसकी भी वीडियो बना चुका हूं और इसका एक डिज़ाइन रिव्यू भी दे चुका हूं कि इसका डिज़ाइन कैसा है। तो आज मैं ज़्यादा डिज़ाइन के ऊपर बोलूँगा नहीं, अगर आपको डिज़ाइन के ऊपर जानना है तो वो वीडियो देख लें। आज मैं आपको बताऊँगा कि इसका full review दूंगा, ओवरव्यू सब कुछ कैसा है। तो ओवरव्यू अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो यह जो xiaomi का redmi note 3 है Build quality के मामले में बहुत ही बेहतरीन है दोस्तों। इसकी बैक जो है पूरी की पूरी मेटल बॉडी बनी हुई है यहाँ से लेकर यहाँ तक, लेकिन टॉप में और बॉटम में इतनी दूर आपको प्लास्टिक मिल जाती है। क्यों? क्योंकि आपका नेटवर्क रिसेप्शन अच्छा रहा है। बिकॉज दोस्तों अगर यहाँ पे भी मेटल रहती तो सिग्नल आने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती थी और नेटवर्क रिसेप्शन लो हो सकता था। दोस्तों यह फ़ोन ऑन भी हो गई, ग्यारह बजकर चालीस मिनट हो रहे हैं और आपने देखा कि एक मिनट से भी कम समय में यह ऑन हो गई दोस्तों। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि यह काफ़ी फास्ट फ़ोन है और ऑन होने में ज़्यादा समय नहीं लगाती है। दोस्तों Build Quality की हम लोग बात कर रहे थे कि पूरी यहाँ से यहाँ तक मेटल बॉडी है, ऊपर प्लास्टिक है, नीचे भी प्लास्टिक है और Build Quality काफ़ी अच्छा है। यह जो मेटल बॉडी है काफ़ी स्टडी फील होता है। और दोस्तों ऊपर नीचे प्लास्टिक है तो क्या हुआ, ये भी अच्छा एकदम स्टडी फील होता है दोस्तों। ऐसा नहीं है कि कमज़ोर है और ऐसा भी नहीं है कि कलर आसानी से चला जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। यह जो बटन्स बने हुए हैं यह भी मेटल के बने हुए हैं तो अच्छे लगते हैं दोस्तों। तो ज़्यादा Build Quality के ऊपर मैं बोलूंगा नहीं, बस मैं जल्दी जल्दी बता दूं कि यहाँ पे मिलता है तेरह मेगापिक्सल का कैमरा, यहाँ पे मिलता है dual tone LED flash, fingerprint sensor, नीचे कुछ mi के बारे में लिखे हुए हैं और उसके बाद नीचे मिल जाता है दोस्तों बॉटम में आपको यहाँ पे स्पीकर ग्रिल, यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग पोर्ट और यहाँ पे मिलता है माइक। इधर मिलता है power button, volume down button, volume up button. Top में मिलता है यहाँ पे नॉइस कैंसिलेशन माइक, यहाँ पे हो गया दोस्तों आईआर ब्लास्टर और यह है three point five M M audio jack. इस तरफ मिल जाता है आपको दोस्तों सिम ट्रे और सामने में मिलता है three point two point five D का कर्व्ड ग्लास जो कि पूरी की पूरी टू पॉइंट फाइव डी कर्व्ड है। यहाँ से सारा कॉर्नर आप देखेंगे तो टू पॉइंट फाइव डी पे कर्व्ड होगा और उसमें बीच में हमें मिलता है दोस्तों यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव इंच की full H D screen. Top में मिलता है हमें कैमरा, ईयरपीस, सेंसर और यहाँ पे एक छोटी सी नोटिफिकेशन लाइट मिलती है जिसमें अलग-अलग कलर्स आपको मिल जाते हैं और उन नोटिफिकेशन लाइट से दोस्तों आप अलग-अलग कलर सेट करके अलग-अलग नोटिफिकेशन पा सकते हैं। मैसेज के लिए अलग कलर, कॉल्स के लिए अलग कलर, Battery इंडिकेटर का अलग कलर, तो वो सब चीज़ें हैं दोस्तों। नीचे आपको बैकलिट बटन्स मिलती है जो जिसमें लाइट जलती है और यह रिसेंट का बटन, होम का बटन और यह बैक का बटन है दोस्तों। तो ये सब चीज़ें मिल जाती है दोस्तों। मैं बता दूं दोस्तों मेरा जो वेरियंट है वह तीन जीबी रैम वाली वेरियंट है जिसमें बत्तीस जीबी की इंटरनल मेमोरी है और यह डार्क ग्रे कलर है दोस्तों। डार्क ग्रे कलर में आपको मिल जाता है पीछे डार्क ग्रे और सामने मिलता है पूरा का पूरा ब्लैक, तो इसलिए यह बहुत ही अच्छी लगती है देखने में। और गोल्ड कलर में आपको मिलेगा सामने में व्हाइट, जो कि उतनी अच्छी नहीं लगती है मुझे देखने में।
दोस्तों इसकी Build Quality की हमने बात की, Build Quality तो काफ़ी बेहतरीन है, बहुत ही अच्छा है। और redmi note 3 से अगर कंपेयर करेंगे तो redmi note 3 से भी बहुत ही ज़बरदस्त है इसकी Build Quality. दोस्तों मुझे कोई भी कमी नहीं लगी इसकी Build Quality में, और ग्यारह हज़ार रुपये में Build Quality के हिसाब से सबसे बेस्ट है दोस्तों अभी तक किसी भी फ़ोन में। अब उसके बाद चलिए आगे बात करते हैं इसके स्क्रीन की, डिस्प्ले की। तो इसका डिस्प्ले है दोस्तों 5.5 इंच पे full एच डी स्क्रीन जो 401 पीपीआई पे है। अब इसकी कलर रिप्रोडक्शन की बात करें तो आप देखेंगे दोस्तों कि काफ़ी कलरफुल थीम मैंने लगाया हुआ है और कलर रिप्रोडक्शन काफ़ी अच्छी है। अगर आप इस एंगल से भी देखते हैं, आप किसी भी एंगल से देखते हैं दोस्तों तो बिल्कुल ही साफ-साफ आप देख पाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपको कोई भी परेशानी झेलने का करना पड़ेगा दोस्तों, कोई भी परेशानी नहीं है दोस्तों। किसी भी एंगल से आप इसे बिल्कुल साफ-साफ देख सकते हैं और यह काफ़ी अच्छी लगती है दोस्तों देखने में। बिकॉज दोस्तों मैं ज़्यादातर अगर फ़ोन्स देखता हूं तो अगर इधर से देखता हूं तो ब्लर हो जाती है या कलर चेंज हो जाता है, इधर से देखता हूं तो कुछ दिखती ही नहीं, इधर से कलर ही चेंज हो जाता है। तो वो सब इसमें प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, आपको बहुत ही साफ-साफ किसी भी एंगल से दिख जाती है दोस्तों। और दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे कि यह पीछे में हल्की सी कर्व्ड है और सामने में भी टू पॉइंट फाइव डी कर्व्ड है। हालांकि यह दोस्तों एट पॉइंट फाइव एम एम मोटा है, लेकिन कर्व्ड होने के कारण दोस्तों आपके हाथों में आसानी से आ जाती है और ऐसा फील होता है कि मैंने छः या साढ़े छः एम एम का डिवाइस पकड़ा हुआ हो। और दोस्तों इसकी खूबसूरती तो तब बढ़ जाती है जब आप इसे और भी दूर रखें या दूर रख के ऑन स्क्रीन ऑन करके रखें और दूर से देखें तो और भी अच्छी लगती है देखने में, जो कि काफ़ी प्रीमियम फील होती है। दोस्तों स्क्रीन की हम लोग बात कर रहे थे तो स्क्रीन तो काफ़ी अच्छा है और काफ़ी ज़बरदस्त है। कुछ लोगों ने शिकायत की है कि स्क्रीन हमें येलोइश लग रही है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं बता दूं कि अगर आप मेरे डिस्प्ले में येलो ही स्क्रीन देख रहे हैं इसलिए क्योंकि मैं redmi 1 इसके कैमरा से कर रहा हूं और पता नहीं क्यों उसके कैमरा में व्हाइट को भी येलो शो कर रही है, वरना ये व्हाइट बहुत ही ज़्यादा है। हालांकि दोस्तों अगर कुछ लोगों को येलो लग रही है तो वो डिस्प्ले में जाकर के कलर एंड कॉन्ट्रास्ट में जाकर के इसे अगर कूल कर लेंगे तो और भी व्हाइटिश हो जाएगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा ब्लू इफेक्ट देगी। बिकॉज दोस्तों ये इसका फीचर है, अगर आप वार्म करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा येलो हो जाएगी, कूल करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा व्हाइट हो जाएगी और स्टैंडर्ड पे येलो व्हाइट दोनों टिंट रहेगी। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छी डिस्प्ले है, ऐसा नहीं कि इसमें कोई प्रॉब्लम है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त डिस्प्ले है, काफ़ी अच्छी है। अब इसकी बात कर लेते हैं इसके प्रोसेसर की। तो इसका जो प्रोसेसर है दोस्तों क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 625 पे ऑक्टा कोर है, दो गीगाहर्ट्ज का प्रोसेसर है। तो इसका Performance कैसा है, तो जैसा कि आपने देखा दोस्तों जब मैंने रिबूट किया तो एक मिनट के अंदर ही शुरू हो गई। तो सोच लीजिए इसका Performance कैसा है। और जब से रिबूट किया दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे रैम फ्री है डेढ़ जीबी। अगर मैं इसे क्लियर कर देता हूं तो वन पॉइंट सिक्स जीबी के आसपास अभी फ्री है दोस्तों। कभी-कभी दो जीबी भी फ्री हो जाती है। तो Performance में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम लोग फास्टर ऑपरेशन की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट कोई भी चीज़ों को खोलती है दोस्तों, कोई भी इसमें हमें परेशानी का, अ, उठाने का ज़रूरत नहीं पड़ता है दोस्तों। कोई भी चीज़ अगर आप खोलेंगे तो ये काफ़ी फास्ट खुलेगी, काफ़ी आसानी से खुलेगी और यह दोस्तों इसमें कोई भी आपको लैग देखने को नहीं मिलेगा।
हालांकि अगर हो सकता है कि बहुत ही ज़्यादा इंटेंसिव गेम खेले तो आपको लैग देखने को मिल जाए, लेकिन दोस्तों मैं बता रहा हूँ कि मैंने कौन-कौन से गेम खेले और उसमें एक भी लैग नहीं है। जैसे आप यहाँ देखेंगे एसफाल्टेट यहाँ पे डाउनलोडेड है दोस्तों, एसफाल्टेट में कोई लैग नहीं, मॉडर्न कॉम्बैट 5, गैंगस्टर 4, गॉड फायर और अनकिल्ड, इन पांचों गेम को मैंने खेला है और इन पांचों गेम में दोस्तों मुझे एक भी लैग ज़रा सा भी नज़र नहीं आया। अगर दोस्तों आपको लगता है कि लैग करेगी तो मैं इन पांचों गेम का एक रिव्यू देने वाला हूँ, जिसमें मैं पांचों गेम को टेस्ट करके दिखाऊंगा और आप लोग देखेंगे कि इसमें एक भी लैग नहीं है। दोस्तों अगर मैं इसकी बात करूं कैमरा की, तो कैमरा कैसा है, तो पहले मैं Performance के बारे में बता दूं कि Performance में कोई कमी नहीं है दोस्तों। आठों के आठों कोर बहुत ही अच्छे से हैंडल करते हैं और मल्टीटास्किंग में भी काफ़ी अच्छी चलती है दोस्तों। अब मैं बता दूं इसके Battery के बारे में, तो इसकी जो Battery है वो काफ़ी अच्छी चलती है, क्योंकि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 625 14 नैनोमीटर का आर्किटेक्चर सपोर्ट करता है दोस्तों। तो उसके साथ इकतालीस सौ एम एच की Battery काफ़ी अच्छा पेयर करके बहुत ही अच्छा देती है। देखिए दोस्तों मैंने कितने देर अभी चलाया है दोस्तों, मैं सेटिंग्स में जा करके Battery में आपको इसका Performance यूसेज दिखाता हूँ, Battery यूज में दिखाता हूँ दोस्तों। और आप देखेंगे कि मैंने 15 घंटा पहले इसे चार्ज किया था और वो भी मैं full नहीं कर पाया था। कितना किया था दोस्तों, तो नाइन्टी, 92% के आसपास मैंने पूरा चार्ज किया था दोस्तों। और 15 घंटा के बाद अभी लगातार चल रही है, बीच में कोई भी चार्जिंग नहीं हुई है। और यहाँ से आप देखेंगे कि Battery ऐसे ऐसे ड्रॉप किया है, तो कितना ड्रॉप किया है, तो स्क्रीन इतना देर ऑन रही है, वाईफाई भी इतना ऑन रही है और सीपीयू भी इतना देर ऑन रही है और जीपीएस भी काम करती है, मोबाइल नेटवर्क सिग्नल हमेशा रही है दोस्तों। दिखाता हूं दोस्तों कि स्क्रीन ऑन टाइम कितना है, 15 घंटे में स्क्रीन ऑन टाइम कितना है। तो स्क्रीन ऑन टाइम अभी तक मुझे मिला है दोस्तों 6 घंटा 15 मिनट का, जबकि 40% Battery अभी भी खाली है। और यह दोस्तों 92% से है, ऐसा नहीं कि 100% से, 92% से, यानी कि दोस्तों 6 घंटे में 60% Battery खत्म हुई है। यानी कि स्क्रीन ऑन टाइम दोस्तों 10 घंटा आप चला सकते हैं आसानी से, अगर आप एक या दो दिन यूज कर रहे हैं। दोस्तों ये काफी अच्छी जबरदस्त है। और इसमें मैंने काम क्या किया है दोस्तों, तो मैं आपको दिखा दूं कि मॉडर्न कॉम्बैट 5 मैंने लगभग 42 मिनट खेला है। उसी तरह से गॉड फायर मैंने लगभग 23 मिनट खेला है, अनकिल्ड दोस्तों मैंने लगभग 15 मिनट खेला है और गैंगस्टर 4 लगभग मैंने 10 मिनट खेला है। और इसी तरह से दोस्तों कुछ कुछ काम भी किए हैं, जैसे कि एंड्रॉयड में कुछ सेटिंग्स कर रहा था तो 2 घंटे तो एंड्रॉयड में ही लग गए। तो इस तरह से दोस्तों मैंने छोटे मोटे काम करके लगभग 6 घंटे की स्क्रीन ऑन टाइम रख करके आपको मिल जाती है अभी भी 40% Battery बैकअप। तो दोस्तों आसानी से इसका 9 से 10 घंटा स्क्रीन ऑन टाइम रहेगा अगर आप एक नॉर्मल से हैवी यूजर है। और अगर आप बहुत ही ज़्यादा हैवी यूजर है तो आपको 6 से 7 घंटे स्क्रीन ऑन टाइम मिलेगी। और अगर आप ज़्यादा बड़े गेम्स खेलते हैं, ज़्यादा ग्राफिक्स इंटेंसिव गेम खेलते हैं, तो 5 से 6 घंटे आपको गेम खेलने में आसानी से Battery बैकअप मिल जाएगी। क्योंकि दोस्तों Battery बैकअप गेम पे भी निर्भर होता है। अगर आप छोटे गेम खेलते हैं, छोटे मोटे सबवे सर्फर जैसे गेम, तो उसे तो आप मुझे लगता है 8 से 9 घंटे खेल पाएंगे। वीडियो प्लेबैक की बात करूँ दोस्तों, तो वीडियो काफी आसानी से प्ले होते हैं, कोई भी वीडियो प्लेबैक में इसमें कोई भी परेशानी नहीं है दोस्तों। अगर मैं आपको यहाँ पे वीडियो चला करके दिखाऊं तो ये full एच डी वीडियो है और इसकी साउंड भी काफी लाउड है दोस्तों।
साउंड भी काफ़ी लाउड है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे स्पीकर है तो ऐसे रख देने में भी स्पीकर जो है दबती नहीं है दोस्तों और साउंड काफ़ी लाउड सुनाई देती है। तो दोस्तों ये एक एडवांटेज है यहाँ पे स्पीकर होने पे। और दूसरी एडवांटेज ये भी है दोस्तों कि अगर आप कोई गेम खेल रहे हैं तो आप ऐसे अगर पकड़ेंगे तो यह स्पीकर दबेगी नहीं और आपका साउंड आती रहेगी, तो गेम के साथ आप स्पीकर भी सुन पाएंगे और गेम का साउंड भी सुन पाएंगे। आपको ईयरफोन की अलग से ज़रूरत नहीं होगी, वरना अक्सर मोबाइल में क्या होता है पीछे या यहाँ पे रहती है तो ब्लॉक हो जाती है गेम खेलते वक्त, इसमें आपको ब्लॉकिंग का कोई भी डर नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों आपने जाना कि इसकी Battery कितनी अच्छी है, Battery बहुत ज़बरदस्त है, Performance कैसी है तो बहुत ही अच्छी है, और इसका Build Quality कैसा है तो बहुत अच्छा है। आइए इसके फिंगरप्रिंट सेंसर की बात कर लेते हैं कितना फास्ट है। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ही टैप करता हूँ तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट खुल जाती है दोस्तों, आप देख सकते हैं टैप करते ही तुरंत खुल जा रही है। आप चाहे तो आवाज़ सुन के पता लगा सकते हैं कि कितनी देर लग रही है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट है फिंगरप्रिंट सेंसर और इसमें कोई भी परेशानी झेलने की जरूरत नहीं पड़ती है। हर बार मेरा ये एक्यूरेटली फिंगरप्रिंट को डिटेक्ट कर लेती है। दोस्तों इसमें आईआर ब्लास्टर भी है जिससे आप रिमोट कंट्रोल कर सकते हैं। तो उन सब की बातें ना करते हुए अब जल्दी से इसका हम लोग कैमरे के बारे में ओवरव्यू जानते हैं कि इसका कैमरा कैसा है। दोस्तों जब इसका आप कैमरा खोलेंगे तो आपको इसमें कुछ ऑप्शंस मिलेंगे जो कि मैं Camera Review वीडियो बनाऊंगा तो उसमें आप लोग को बता दूंगा। दोस्तों इसका जो कैमरा है वो काफ़ी झकास है, बहुत ही अच्छा लगा मुझे कैमरा, और redmi note 3 से डेफिनेटली मुझे इसका कैमरा अच्छा लगा। क्यों दोस्तों क्यों अच्छा लगा? क्योंकि दोस्तों ये दूर की इमेजेस भी काफ़ी अच्छी लेती है। दोस्तों जब भी हम लोग कैमरा के बारे में बात करते हैं तो चार चीज़ हमें बात करनी पड़ेगी। सबसे पहली चीज़ दोस्तों अच्छी लाइट में नज़दीक की चीज़ें और दूर की चीज़ें, ये दो चीज़ हो गई। और दूसरी चीज़ दोस्तों खराब लाइट में, कम लाइट में नज़दीक की चीज़ें और दूर की चीज़ें, ये और दो चीज़ हो गई। तो ये चार चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इन चारों चीज़ का मैं आपको सैंपल दिखाता हूँ। तो यह है दोस्तों अच्छी लाइट में नज़दीक की चीज़ें, और नज़दीक की चीज़ें अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो बिल्कुल ही बहुत ही शार्प Quality आपको देखने को मिलेगा। पीछे पूरी ब्लर हो गई है दोस्तों, मैंने कोई भी एडिशनल एडिटर का इस्तेमाल नहीं किया है, मैंने कोई भी अलग से कैमरा ऐप का इस्तेमाल नहीं किया, इसका डिफॉल्ट कैमरा ऐप है। और आप देखेंगे कि यह जो फोटो है ये काफ़ी ज़बरदस्त आई है और इसकी एक एक डिटेल आप देख पाएंगे यहाँ पे, और जूम करने पर भी फटती नहीं है क्योंकि यह नज़दीक की चीज़ें हैं और नज़दीक की चीज़ दोस्तों यह अच्छी लाइट में है तो अच्छी फोटो आ रही है। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बताना चाहूँगा कि हर xiaomi के मोबाइल में एक प्रॉब्लम होती है दोस्तों जिसे अभी तक सॉल्व नहीं किया गया, और वो प्रॉब्लम यह होती है दोस्तों कि ज़्यादा नज़दीक के चीज़ों को कैप्चर नहीं कर पाती है। कैसे दोस्तों, मान लीजिए यहाँ पे मेरा कैमरा है दोस्तों और यहाँ पे मैं उंगली करूँ तो ये उस उंगली को फोकस अच्छे से नहीं कर पाएगी, अभी भी ये धुंधली है बिकॉज दोस्तों ज़्यादा नज़दीक के चीज़ों को कोई भी xiaomi का फ़ोन जो है नहीं कर पाता है फोकस, तो इसे हम लोग दूर ले जाना पड़ता है और फिर यहाँ से फोटो खींच करके उसे क्रॉप करना पड़ता है दोस्तों। तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है जो कि सभी फोन्स में है, सभी xiaomi के फोन्स में है, इसे उन्हें अगले फोन्स में अच्छा करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों हालांकि बहुत ही अच्छा है, दूर से भी फोटो आप लेते हैं तो बहुत ही अच्छा Quality आता है, उतनी नज़दीक जाने की भी ज़रूरत नहीं है दोस्तों। चलिए अब और आगे देखते हैं सैंपल। तो ये भी एक नज़दीक की फोटो है दोस्तों और ये भी काफ़ी ज़बरदस्त आई है। हालांकि मैं आपको सारी डिटेल्स, कैमरा की डिटेल्स आपको दूंगा अपने Camera Review में।
दोस्तों ये एलोवेरा है, ये भी काफ़ी अच्छी आई है, लेकिन इसमें हल्का सा आपको ब्लरी टाइप का फील होगा। क्यों दोस्तों? क्योंकि इसमें कोई वीडियो स्टेबलाइजेशन या कैमरा स्टेबलाइजेशन नहीं है दोस्तों, जिसके कारण अगर आप फोटो खींचते वक्त हल्का भी हाथ हिलाते हैं तो फोटो आपकी ब्लर हो जाएगी, थोड़ी सी धुंधली हो जाएगी। तो इसलिए आपको थोड़ा सा केयरफुल रहना पड़ेगा कि फोटो खींचते वक्त हाथ एकदम सीधा रहे, ऐसा नहीं कि हल्का हल्का भी ब्लर करे। और दोस्तों अगर आप लो लाइट में हाथ हल्का हल्का हिला देते हैं तो तब तो आपकी फोटो बहुत ही ज़्यादा खराब हो जानी है। ये भी दोस्तों आप देख सकते हैं नज़दीक की फोटो, और ये पतली सी टहनी है और यह टहनी आपको कितनी ज़बरदस्त आई है आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। ये कोई डीएसएलआर नहीं है, ये फोटो बस इसी से खींची हुई है और कितनी छोटी टहनी है तो आप यहाँ पे आप देख करके अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरे हाथों की उंगलियों में इतनी छोटी आ रही है, तो ये कितनी छोटी टहनी आप ये देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छी फोटो आई है। दोस्तों ये तो थी कुछ नज़दीक की चीज़ों की बात। अब चलिए थोड़ी सी दूर की चीज़ों की बात करते हैं। जैसे एक यह दूर की फोटो देखेंगे दोस्तों, यह जो हल्की सी दूर है लेकिन यह भी काफ़ी अच्छी फोटो आई है, तो इसमें भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। अब ज़्यादा दूर अगर हम लोग जाते हैं, यह दोस्तों एच डी आर शॉट है, एच डी आर शॉट भी काफ़ी अच्छी आती है अच्छे लाइट में। अब दोस्तों ज़्यादा दूर अगर हम लोग जाते हैं, जैसे अगर मैं आपको ये फोटो दिखाऊं और अगर आप इसमें ज़्यादा दूर जाते हैं तो क्या यह फोटो फटेगी? बिकॉज दोस्तों redmi note 3 में अगर आप कैमरा देखेंगे तो ज़्यादा दूर का फोटो लेने पे बहुत ही ज़्यादा फट जाती है। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं कि मैं अमेज्ड हो गया इसका रिजल्ट देख करके कि ज़्यादा दूर के फोटोज़ में भी ये बिल्कुल भी नहीं फटती। हल्की हल्की तो हर फोन को फटनी है, लेकिन यह बिल्कुल भी मतलब दोस्तों बहुत ही अच्छी quality देती है। आप यहाँ पे देख पाएंगे, यहाँ पे एक कौवा बैठा हुआ है, उस पर भी जूम करूँ दोस्तों तो आपको बहुत ही अच्छा दिखाई देगा, जबकि यह इतनी दूरी पे है दोस्तों, काफ़ी दूरी पे है, आप देख सकते हैं, और यह काफ़ी अच्छी quality आई है दोस्तों। तो दूर की इमेजेस अच्छी क्वाल अच्छी लो लाइट में, अच्छी हाई लाइट में दोस्तों, दूर की quality अच्छी लाइट में बहुत ही अच्छी फोटो भी आती है दोस्तों, इसमें कोई भी परेशानी नहीं है। तो दोस्तों मैंने आपको दो चीज़ दिखा दिया कि अच्छी लाइट में नज़दीक की और दूर, दूर की दोनों फोटो अच्छी है। अब दोस्तों मैं आपको कम लाइट में दिखाऊंगा कि कैसा फोटो आता है। दोस्तों ये कम लाइट में फोटो ली गई है और यहाँ पे देखेंगे कि कोने में हल्की हल्की, जहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कम लाइट है वहाँ पे आपको मिल जाती है हल्की हल्की नॉइजेस। उसी तरह से यह दोस्तों कम लाइट में है, यह कम लाइट में दोस्तों मैंने इसे लिया है एच डी आर में, लेकिन आप देखेंगे कि यहाँ पे जो है झाड़ू पे थोड़ा भी अच्छे से फोकस नहीं कर पाई है, जिसके कारण काफ़ी ज़्यादा ब्लर्ड आई है। लो लाइट में दोस्तों हल्की सी ब्लर्ड फोटो आती है। यह दोस्तों मैंने फ्लैश ऑन करके लिया है और फ्लैश ऑन करके देखने पे दोस्तों थोड़ी सी ओवर एक्सपोजर हो गई है। हालांकि पिक्चर अच्छी आई है लेकिन ओवर एक्सपोजर हो गई है, यहाँ पे झाड़ू काफ़ी ज़्यादा वाइटनेस आ गई है फोकस ना कर पाने के कारण। उसी तरह इधर देखेंगे तो इस पर भी अच्छे से फोकस की है, लेकिन यह भी हल्की सी ओवर एक्सपोजर और हाथ हिलने के कारण हल्की सी ब्लर्ड हो गई है दोस्तों। तो लो लाइट में दोस्तों आपको एक डिसेंट फोटोग्राफी मिलती है, नज़दीक की फोटोज में डिसेंट फोटोग्राफी मिलती है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा अच्छी नहीं मिलती है। अब अगर दोस्तों बात करें लो लाइट में हम लोग दूर की फोटोज, तो लो लाइट में दूर की फोटोज कैसी है तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे सैंपल।
यह लो लाइट में दूर की फोटो है दोस्तों और रात को आठ, साढ़े आठ बजे के आसपास ली गई है, काफ़ी ज़्यादा अंधेरे में। और आप देखेंगे दोस्तों कि यह काफ़ी ज़्यादा कचरा फोटो आएगी। अगर आप साफ-साफ देख पा रहे हैं दोस्तों तो आप देखेंगे कि कितनी ज़्यादा नॉइजेस है। कहीं भी आप देख ले दोस्तों, अगर इस पेड़ पे भी देखो जहाँ पे हल्की सी लाइट है तो वहाँ भी आपको ज़्यादा नॉइजेस मिल जाते हैं। तो दोस्तों रात में अगर लेते हैं फोटो अंधेरे में और दूर का लेते हैं तो काफ़ी ज़्यादा ख़राब फोटो आनी है। ये भी आप देख सकते हैं, ये भी एक तरह से दूर का ही है, लेकिन इसमें भी नॉइजेस आई है। और यहाँ पे हल्की सी लाइट थी लेकिन फिर भी काफ़ी कम लाइट थी, तो यहाँ भी आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा नॉइज है दोस्तों। ये लाइट पे दोस्तों थोड़ी भी आ, फोकस नहीं की है। यह खिड़की है दोस्तों जो कि काफ़ी ज़्यादा धुंधली आई है। तो दोस्तों एक तरह से मैं आपको बता दूं कि इसमें कैसी आपको कैमरा मिलती है। तो ओवरऑल आपको जो कैमरा मिलता है दोस्तों वो एक अच्छा बेहतर कैमरा मिलता है अच्छे लाइट में, लेकिन लो लाइट में नज़दीक की फ़ोटो के लिए अच्छा है, लेकिन दूर के फ़ोटो के लिए बहुत ही ख़राब है दोस्तों। ये चीज़ मेरा Verdict है। लेकिन नोट 3 से अगर कंपेयर करें दोस्तों तो हर कैमरा के हर एस्पेक्ट में नोट 3 से ज़्यादा अच्छा है। और इसमें हम लोग full एचडी में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं दोस्तों। रिकॉर्डिंग करने में quality में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप चाहें तो 4K में भी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और उसके ऊपर मैं अलग ही वीडियो बना चुका हूँ। अब दोस्तों आप यहाँ तक जान गए कि ये सब चीज़ें कैसे है। चलिए अब इसका कुछ Gaming भी देख लेते हैं दोस्तों। इसका आपको Performance बहुत ही अच्छा लगा होगा, Battery बहुत ही अच्छी लगी होगी, Build Quality बहुत ही अच्छी लगी और कैमरा अच्छी लगी होगी। तो चलिए अब हम लोग इसका Gaming Review भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे हम चालू करते हैं एसफाल्ट 8 और Gaming Review का भी मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें आप लोगों को बताऊंगा कि गेम इसमें कैसे चलते हैं। लेकिन दोस्तों मैं बता दूं कि गेम इसमें बहुत ही अच्छे चलते हैं, काफ़ी स्मूथ चलते हैं। और Gaming Review मैं यहाँ पे कर रहा हूँ तो आपको दिखाई देता हूँ कि गेम कैसे चलते हैं। यहाँ पे एसफाल्ट 8 शुरू हो रहा है दोस्तों और यहाँ पे फिर से ये डाउनलोडिंग मांग रहा है। मैं यहाँ पे प्ले पे शुरू कर दूँ और आपको दिखा दूँ जल्दी से कि यह गेम कैसा चलता है। दोस्तों quality मैंने quality मैंने पूरी की पूरी हाई पे सेट की हुई है और मैं साउंड भी पूरा बढ़ा देता हूं ताकि आपको सुनने में लगे कि इसकी साउंड quality कैसी है और इसका Gaming जो है कैसा हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों लोडिंग हो रही है और लोडिंग होगी जल्दी ही हो जाएगी, ज़्यादा वक्त लगता नहीं है क्योंकि स्नैपड्रैगन 625 ऑक्टा कोर प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा कैपेबल है दोस्तों। लेकिन, लेकिन गेम लोडिंग होने में redmi note 3 से थोड़ी सी, थोड़ी सी बस स्लो है, ज़्यादा स्लो नहीं है, थोड़ी सी स्लो है। और यहाँ पे हमारा गेम शुरू हो गया दोस्तों और यह full हाई quality में गेम चल रही है, पूरी एचडी में। मैंने मोशन को अभी बंद किया हुआ है दोस्तों because, because आपको रिव्यू अच्छे से दिखा सकूँ, because आप अच्छे से देख सके, वरना मोशन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों।
दोस्तों आप देख सकते हैं ये गेम काफ़ी अच्छा चल रहा है और मैं आपको बता दूं मैंने उन पांचों गेम को खेला है और वो पांचों गेम दोस्तों बहुत ही अच्छे से चलती है, कोई भी परेशानी मुझे झेलने की ज़रूरत नहीं पड़ी है दोस्तों पांचों के पांचों गेम में। आप देख सकते हैं दोस्तों कोई भी लैग नहीं है, यह गेम को मैं खेल रहा हूं और इसमें आपको कोई भी लैग देखने को नहीं मिलता है दोस्तों। मैं काफ़ी गंदा गेम खेलता हूँ, मुझे उतनी अच्छी खेलने आती नहीं है। ओ तो दोस्तों देखा कि आपने कि मैंने यह गेम खेली और काफ़ी अच्छी स्मूथली गेम चल रही थी, तो Gaming Performance में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। और फाइनली अभी टाइम हो रहा है ग्यारह बजकर अंठावन मिनट और अभी आपकी जो Battery बची है दोस्तों सैंतीस परसेंट बची है, मतलब उतने देर में कुछ ही Battery ख़त्म हुई है। आप देख ले उस वक्त शायद फोर्टी, फोर्टी टू या फोर्टी थ्री परसेंट Battery या फोर्टी सिक्स परसेंट Battery थी और टाइम हो रहा था उस वक्त ग्यारह बजकर शायद बयालीस मिनट के आसपास। तो आप देख ले दोस्तों कि कितनी अच्छी Battery आपने ऑनलाइन देखा, जब तक मैं रिव्यू कर रहा हूँ तब तक इतनी ही कम Battery ख़त्म हुई है। और दोस्तों full चार्ज जब रहती है तो और भी कम Battery ख़त्म होती है, मतलब कि बहुत ही धीरे धीरे डाउन होती है दोस्तों। तो काफ़ी अच्छी आपको Battery मिल जाती है। तो दोस्तों क्या हमें यह फ़ोन लेना चाहिए? दोस्तों मेरा Verdict यही है कि आपको अगर फ़ोन लेना है कोई अगर तेरह हज़ार तक में तो यह फ़ोन बेस्ट है दोस्तों। तेरह हज़ार वाला अगर वेरिएंट ले लेते हैं चार जी बी रैम वाला तो आपको और भी फास्ट फ़ोन मिल जाएगी और भी अच्छी फ़ोन मिल जाएगी। अब दोस्तों अगर आप पूछेंगे कि क्या आपको redmi note 3 से इस पे अपग्रेड करना चाहिए, तो दोस्तों मैं साफ-साफ बता दूं कि अगर आपके पास redmi note 3 है तो पहले तो मैंने बोला था कि अपग्रेड नहीं करना चाहिए, लेकिन दोस्तों अब मैं बोलता हूं कि अब आप चाहें तो अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन अगर आप अच्छे दाम में बेचे तो। वैसे मैं पहले भी यह बात बता चुका हूं कि अगर आप अच्छे दाम में redmi note 3 को बेचते हैं तो अपग्रेड कर सकते हैं, लेकिन इस बार मैं और भी अच्छे से कहना चाहूँगा और भी कॉन्फिडेंस से कहना चाहूँगा कि हाँ दोस्तों आप लोग अपग्रेड कर सकते हैं redmi note 3 से redmi note 4 पे अगर आप उसे अच्छे दाम में बेच दें। अब अपग्रेड करने का रीज़न क्या है दोस्तों? तो दोस्तों मैं बता दूं कि redmi note 3 में इससे अच्छी Performance है, उसमें कोई डाउट नहीं है। redmi note 3 में इससे बड़ी बड़ी गेम्स चलेगी, इससे अच्छी Performance है, लेकिन फिलहाल अभी कोई भी ऐसा गेम नहीं है जो इसे ना चला पाए, बिकॉज मैंने ये पांच ग्राफिकल इंटेंसिव गेम चलाए हैं जो कि सभी गेम एक जीबी से ज़्यादा है, तो वो काफ़ी अच्छी चल रही है। तो दोस्तों Gaming के मामले में अभी कोई भी कम नहीं है। हो सकता है एक साल के बाद redmi note 3 में जो गेम्स चले वो इसमें ना चले, ऐसा हो सकता है दोस्तों एक साल के बाद, लेकिन सिर्फ Performance में ज़्यादा है redmi note 3। बात करें Battery में दोस्तों, तो redmi note 3 से Battery इसकी बहुत ही ज़्यादा हाई है दोस्तों। Camera quality बहुत ही ज़्यादा redmi note 3 से अच्छी है। Performance उसी के आसपास है दोस्तों, उससे हल्की सी नीचे ही है लेकिन उसी के आसपास है। और दोस्तों बात करें और भी चीज़ों की, Build Quality की दोस्तों सबसे बड़ी चीज़, बढ़िया चीज़ है दोस्तों इसकी Build Quality Redmi Note 3 से भी ज़्यादा अच्छी Build Quality है। तो दोस्तों ओवरऑल इसका जो हर चीज़ है मुझे redmi note 3 से अच्छी लगी है और इसकी प्राइसिंग भी redmi note 3 से सस्ती है। हालांकि redmi note 3 तीन जी बी रैम वाला वेरिएंट मिलता है, बत्तीस जी बी रैम वाला वेरिएंट मिलता है आपको बारह हज़ार में, लेकिन इसका जो प्राइस मिलता है दोस्तों वह सिर्फ मिलता है ग्यारह हज़ार में तीन जी बी रैम वाली वेरिएंट। और अगर आप चार जी बी वाली ले लेते हैं तो वो तो और भी अच्छी तेरह हज़ार में मिल जाती है और उसमें चौंसठ जी बी की इंटरनल मेमोरी मिल जाती है। तो वो एक तरह से अपग्रेड हुआ दोस्तों, बहुत ही अच्छी अपग्रेड हुआ। अब दोस्तों अगर आप पूछेंगे कि सॉफ्टवेयर कैसा है तो miui 8 तो आप जानते ही हैं दोस्तों, और अगर आपको miui 8 के बारे में नहीं पता तो आप प्लीज़ हमारा चैनल देख ले, आपको पूरे सॉफ्टवेयर के बारे में जानकारी मिल जाएगी। इसकी स्क्रीन भी double tap to wake up support करती है और भी बहुत सारे फीचर्स है जो इसे सपोर्ट करती है, लेकिन ज़्यादा वक्त ना लेते हुए तो दोस्तों मैं हूँ शाहरुख और आज का हमारा ये वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों और हमारे वीडियोज़ पर लाइक्स एंड कमेंट करें। Thank you.